हेलो एब्रिवन वेल्कम बैक टो अनदर वीडियो सो जैसा कि आज आपने थम्नेल पड़ा है तो आज हम लोग इस चाभी के बारे में बात करेंगे जो कि मारुति की हर गाड़ी में अल्मोस्ट आते ही है तो यह चाभी जो इसमें आप देखर खरी लॉक अनलॉक बटन है उसके अलावा और इसमें क्या कर यह दो गाड़ी के दो बटन में फीचर रहते हैं यह सिक्यॉर्टी सिस्टम में फीचर है तो चलिए आज हम लोग उसी के बात करेंगे तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करें कि सो सबसे पहला फीचर जो है वह इस चावी का है सब्सक्राइब को मैं और चावी का सब्सक्राइब तो यह दो ही जो है यह दो तो आपको इसमें बताया साइलेंट अनलॉब फीचर वह इस दो रिमोट की दो रिमोट बटन से ही होगा जैसे कि अगर आप मान ली जो सुबहाँ आपके जाते हैं और आपके महले या फिर कोई अपने घर में जहां पे बहुत लोग रहते हैं या फिर आपकेले कहीं गाड़ चाला करद कि आप चाते हैं कि अगर आप सुखा में किसी को Stop नहीं करें और अराम साब गाड़ी अपनी खोले जो वाज आती है या वाहत नहीं कि partager और आप चाले कि को ल us pan को बताता हूं यह जो डो डो बटन आपको दिख रहे हैं इन की एक साथ एक साथ एक बार के लिए प्रेस करकर रखना नहीं है सापको प्रेस करनां है बस एक बार मैं दिखाता आपको यह जैसे दोचा भी हुआ इसको मैंने दवाया अब यह गाड़ी देखिए लॉक हुई अनलॉक हुई यह अब कुछ सकेंड के लिए पांच सकेंड के लिए यह साइलेंट मोड में आ जाएगा आपको इसमें फिर आपको यह आवाज नहीं करेगा पर वही अब पांच से में आ जाएगा और आवास करने लगेगा तो यह था इसका पहला साइलेंट फीचर हो सै तो चली है बसके दूसरे से फीचर के दकंथ गाड़ से होगा वह आपको दिखातां यहां पर आलां बटन दिया गया है ये इस इसका काम करेगा यह ये फीचर जो है वो होता है शॉस्च अशाओं सेंसर को अक्टिवेट करने के लिए इसका जो दूसरा फीचर है शॉक्सेंसर फीचर जो कि हम आक्टिवेट कर सके हुआ चाम को इसमें है उन करना है फिर आपको और करके निकाल लेना इसको प्रेस करना वान टू थी फॉर फाइव लॉंग प्रेस करना है यह आवाज की और यह लॉक बटन सो जो अब है आपका साॉक देखते हैं कैसे काम करता हैं हम ने लिया यह गाड़ी को हमने लॉट किया अभी आप तो यह तो यह गाड़ी देखिए यह मैं ने आप इसको थोड़ा से भी छेड़ूंगा तो यह गाड़ी अपने आप आवाज करने लग जाएगी देखिए अब या फिर पईया पर मारूंगा यह फिर अपना सॉक अपने आपिवेट हो जाएगा तो यह मैं इसका दूसरा फीचर दिया अब यह को अम लोग कैसे करेंगे चले दिखाते हैं तो वही वापस से वही प्रोसेस आपको दुबारा से करना है चाहा भी ले जाना है ओन में करना है वापस लाना है फिर यहां पर अलार्म बटन को पा फाइव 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 लाउंग प्रेस करके लोग यह आपका डियाक्टिवेट हो गया अब आप लॉग करेंगे आप मारेंगे भी तो कुछ नहीं होगा चुकि इसका सॉक चंसर अक्टिवेट हो गया तो चलिए आप इसका तीसरे फीचर की तरफ बढ़ते हैं तो alarm disable switch alarm disable मतलब आपको यह गाड़ी अपने alarm को आप किस तरह पूरी तरह से डिसेबल कर सकते मतलब फूरी थरा बंद करते हैं आप अगर यह आवाज जो चाहते हैं कि lock unlock में जो आप अपनी remote से बंद करते है जबकि जो silent शौक सेंसर वाला था उसमें आपको दर्वाज़ा खोल करना होता है तो इसमें आपको क्या करना है गाड़ी को लेना आ तरफ करके आपको निकाल लेना है और यह जो अलाम स्विच को है इसको आब एक ही बार लॉंग प्रेस करना है आपने ये इस लॉंग प्रेस को गाड़ी को दबा कि आपको पांस सेकेंड रखना है फिर आप जहां देख सकते हैं यहां पर एक रेड लाइट अक्टिवेट हो गया है जलने लग गया है इसका मतलब आपका ये अलाम अब डिसेबल हो चु कर रहा है या फिर कुछ होने वाल है सो वह मैं आपको अब दिखाता हूं कैसे क्या होता है सो अब देखेगा मैं अब गाड़ी को लॉक करूंगा अब यह आवाज नहीं करेगा आप अब दिखाता हूं या मैंने अब गाड़ी को मैं आपको कार में बैटके भी दिखाता हूं यह मैंने आप गाड़ी को देखना लॉक करूंगा पर गाड़ी बिल्कुल भी आवाज नहीं कर रही इसका मतलब होता है कि यह साइलेंट फीचर जो है यह आपका अलाम पूरी तरह से डिसेबल हो चुका है अब यह आपको कहीं पर भी वर्क नहीं करेगा सो अब यह आपको अनेबल कैसे करना है तो वह भी मैं आपको दिखाता हूं अब यहां देखिए आपका यह अभी भी रेड लाइट जली रहा है तो इसको हमना ओन किये थे अब इसको वापस से ओफ करके निकाले अब यह रेड लाइट को सेम वही प्रोसेस आपको दुबार से करना है आपको इससे दबा के रखना है तो जैसे आके आपने सुना यह आवाज एक इंडिकेशन लॉक सांड आ गया तो अब यह गाड़ी जो है वह अब यह डिसेबल हो चुकी है वह मैं आपको करके दिखाता हूं अब जैसे वैसे मैंने गाड़ी में ही बैठा हूं तो आप देखिए लॉक करूंगा आवाज आ इस फीचर का कोई ज्यादा फायदा है क्योंकि इस अलाम से आपका गाड़ी डिसेबल हो जाएगा तो आप एक तरह से आप अपना जो आवाज उससे तो बच जाएंगे पर दूसरी तरह से आपको यह चोर सबसे भी आपको अगर कोई गाड़ी में चोरी होती कास तोड़क वो मैं आपके बच्चों के लिए बहुती ज्यादा हेलफूल रहेगा वो छोटे बच्चों के लिए जैसे दो-तीन साल के बच्चे हैं तो वो अगर आपके गाड़ी में रह जाते हैं चुड़ आप उनके छोड़ देते हैं तो फिर आप और गाड़ी आप लॉक करना चाह दे लॉक रहें लॉक ul बटन इससे यह गाड़ी जो है लॉक हो जाती और बमार शाथी है चार और यो कह जाते हैं अडिया सो यह चाबी है अगर इस गाड़ी चाभी को भी आप वापस से अपने वापस हे अपने कार में ही छोड़ देते हैं आप लोख करके माली स्ञेंder बच्चों को security देना चाहते हैं पर आप चावी जो है वो तकार में ही छोड़ देते तो वह मैं आपको दिखाता हूं क्या होता है जैसे कि मैंने यह चारो डोर मेरे लॉक हो चुके हैं आप जैसे दे सकते हैं अब मैं आपको दिखाता हूं यह चाबी मैंने इसको यहां सीट पर छोड़ दिया अब चारो डोर लॉक है अब मैं दर्वाजा बंद करूंगा तो गाड़ी लॉक है बीवी चारो डोर अभी हमारे बंद हो गये पर अगर आपसे अगर यह चाबी छूड़ या तो आपको लगता है कि अरे यार मेरा अप चाबी छूड गया तो फिर आप एक फीचर इसमें यह दिया हुआ है कि यह देखिए यह जो है अपने आप सेंस करेगी कि आपने अपने चाभी जो है अपने कार्म के अंदर आन्दर के चोड़ दिया है और यह दर्वाजा जो है आपका था खुला खुला रहेगा मैं किसी द्रा भी लॉक नहीं हो देखिया मैंने फिर लॉक किया है जाभी अंदरdal taraf 2014 है इसका पांचवाफीचर है, वो काफी लोगों को पता होगा यह पांचवा फीचर क्या है, यह आपकी जूजर मैनμों में भी दिया हुए, मान लीजिए आपकी गाड़ी कहीं मौल में जाते हैं, तो आप पार्किंग में अपनी गाड़ी को साथ करते baixo, और पार्किंग लम्मे लगाने के बाद अब प्रापने गाड़ी को जब खुशते हैं तो आपको मिलता कभी कबार आपको ऐता है आपको अपनी गाड़ी नहीं खोच पाते तो वह् सकर तब क्या आप कर सकते हैं कि यह जो दो चाबील इन दोनों को आपको देशनली कर दस सकेंड दस जकेंड या थटी सेकंड तक आपको इन दोनों को लमब समय तक प्रेस करके करना है मैं अभ THK यो यह फूरा घर मौला है पूरा चाफ को एक जग जाएगा दोपएरक समय भी हो रहा है तो आपको इस दोनों को 10 सेकंड या 30 सेकंड तक आपको इन दोनों को बटन को प्रेस करके रखना है और फिर यह जो है गाड़ी बहुत ही जोड जोड से आवाज करने लगेगी लाइट जलने लग जाएगी इसारे चारों इंडिकेटर जलने लग जाएंगे और यह जब तक इसका जो बजने का अलार्म टाइमिंग है वह 30 सेकंड तक है 30 सेकंड तक घाड़ी बसते ही रहेगा और इसका आवाज भी इतना तेज है कि लगभग 100 मीटर के आसपास 100-500 मीटर के आसपास तक आपको याराम से सुनाई दे जाती है इतना इसका आवाज है इसके सारे टिप्स और ट्रिक्स मैं आपको इस गाड़ी में इस वीडियो में बता दिया है सो आपको वीडियो कासा लगा आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को एक like जरूर कीजेगा और